Hello students, ये एक notification है regarding राजस्थान computer teacher की vacancies 2022 के लिए जिसमें कि आप लोगों को website पर 14600 के accordingly कुछ post आई हुई है और जिसे कि आप लोग अपने यहां से जिसमें basically degree मांगी गई है कुछ अलग-अलग post है, अलग-अलग requirement है तो आज का ये advertisement basically इसी के लिए बनाया जा रहा है ये काफी दिन बाद एतनी bulk quantity में राजस्थान government ने educationally regarding ये post डाली है इन्होंने काफी कुछ amendment भी किया है regarding आप लोगों की age relaxation में तो आप लोग इस PDF को देख पाएंगे जो कि मेरे telegram channel पर भी है वरना government की site पर भी आप जाकर देख सकते हैं इसमें इन्होंने दिया है कि अगर आप senior computer instructors के लिए apply करना चाहते हैं साथी साथ एक post ये भी है एक basic computer instructor के लिए भी है अगर आप लोग ये पूरी की पूरी vacancies को गौर से देखे तो इन लोगोंने इस बार vacancies में A level की demand की है तो जो भी candidates इसको apply कर रहे हैं या तो उनके पास B.E. यानि bachelor of engineering या bachelor of technologies होना चीए जिसमें कि दिया हुआ है CS या IT के तुरू या communication के तुरू जो engineering वाले candidate हैं वो तो इसको apply कर ही सकते हैं graduate candidates जिनकों पास A level या PGDCA का certificate है minimum 1 year क्योंकि A level को 2 year consider किया जाता है तो इसमें O level ना लेते हुए A level वाले बच्चों के लिए apply करने का option दिया गया है ऐसी उपर वाली vacancies में आप देख पा रहे होंगे इन्होंने MSC को या फिर MCA qualified जो की master degree है उसके लिए इन लोगोंने candidates को eligible माना है और अगर आप लोगों के पास ऐसा कुछ नहीं है इस चीज़े apply होना शुरू हो गई है वेकेंसी को apply करने के लिए आपको one time अपना registration कराना होता है साइट पर आप login करिए login नहीं है तो पहले first time आप registration कराईए जब registration आपका हो जाएगा जैसे कि आप citizenship से के थ्रू करना चाहते हैं और अल्यड़ी government employee है कैसे भी यह सब चीज़े आपको पता है इन्होंने बकायदा पूरा registration का एक demo भी दे रखा है और जब आप इसे apply कर देंगे फिर आप login करके उसके end से आप लोग अपनी इस vacancies के लिए apply कर पाएंगे vacancy की pdf के नीचे इन्होंने जो post है उसमें होने वाले exams के detail दिये गए है जैसे exam 200 marks का है जिसमें 2 papers होंगे और हर एक paper 100-100 numbers का होगा आप देखें कि इस papers में पूरा दिया गया है तो question paper will be carry पहला paper जो है 100 marks का है 2 गंटे का है और इसमें उन्होंने art and culture history, current affairs, basic reasoning ये सारी चीज़ें दी गई है और अगर आप second paper जो कि 100 numbers का फिर से 2 गंटे का है अगर आप इसमें देखें तो इसमें पूरा का पूरा उन्होंने A level के standard का computer पूछा गया है जिसमें कि आपके C, C++ भी है Java है और C++ के साथ data structures है और साथी साथ computer organization है operating systems है database management भी है तो ये सारी चीज़ें इस पर available है साथी साथ इन्होंने data structures भी cover किया है web development भी है ठीक ठाक paper इन्होंने बना है ठीक ठाक हैना क्या एक ठीक ठाक standard का paper है तो ये vacancies update था जो आप लोगों के लिए है और जो दूसरा post है उसके लिए भी इन लोगों ने दिया है लेकिन paper का standard थोड़ा क्योंकि basically दो post है एक seniors के लिए एक normal basic computer teacher के लिए तो second post में ज़्यादा अप्ग्रेडेशन नहीं है आप देख पा रहे होंगे कि second papers में कुछ basics चीज़े है data processing है AI के बारे में है computer organization और networking के दोड़े हुई basic चीज़े है और जल्दी बच्चों हम लोग अपने ICE Academy by Manesh इस application जो की play store से आप download कर सकते हैं इस application में हम लोग इस से regarding जो computer वाला section है उसका course launch करेंगे अगर आप application install कर लेते हैं तो install करने के बाद आप अपने phone के नीचे से तीसरा बटन जो store section है उस पर जाईएगा और आपको जैसे की O level triple C या फिर RO यारो की vacancies दिखती हैं वैसे ही जल्द आप लोगों को ये राजिस्तान teaching के लिए भी आप लोगों को एक पूरा course दिखाई देगा जिसे आप online video और PDF lectures पापाएंगे hoping for your best feature